Hello guys, welcome to Chemistry Catalyst. आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट रूल के बारे में सीखने वाले हैं जिसका नाम है Markovnikov's rule. ओके, तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि, कि कहाँ अप्लाई होता है और ये क्या होता है और कैसे ये रूल कहता क्या है। ओके, तो सबसे पहली बात ये कहाँ अप्लाई होता है, तो ये होता है अप्लाई इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में। कहाँ? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में। अब ये ये रिएक्शन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन क्यों है ये समझ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको डबल बॉन्ड दिख रहा होगा और जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या है आपका हाई है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है। अब ये एच एक्स जब टूटेगा तो H plus और X minus में टूटेगा। H plus जो है इलेक्ट्रोफाइल है और X minus जो है वो न्यूक्लियोफाइल है। क्लियर। अब अगर आप यहाँ पे देखने के लिए जाते हैं ये X minus nucleophile है तो यहाँ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है तो इसके ऊपर वही अटैक करेगा जिसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो, यानी कि इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे डबल बॉन्ड पे अप्लाई यानी कि अटैक करेगा पहले, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पहले अटैक कर रहा है इसलिए इसका नाम इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन कहते हैं। क्लियर है। अब दूसरी बात है कि यहाँ पे Markovnikov's rule की आवश्यकता क्यों है, क्योंकि जब ये इलेक्ट्रोफाइल ये H plus इसके ऊपर अटैक करेगा ना तो अब ये दो कार्बन में से किसी के साथ जुड़ सकता है। ये देखिए डबल बॉन्ड के दोनों साइड कार्बन है, एक ये कार्बन और ये एक दूसरा कार्बन है, ठीक, इस दोनों में से किसी के साथ जुड़ सकता है। तो किसके साथ H plus जुड़ेगा और बाद में X minus किससे जुड़ेगा ये बताता है मार्कोनिकॉफ्स। तो मार्कोनिकॉफ्स ये बोलता है, ठीक, कि H plus और X minus, यानी कि अगर हम बोले इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल में इलेक्ट्रोफाइल यानी कि पॉजिटिव वाला उस साइड अटैच होगा। हम जानते हैं कि C S three C H और डबल बॉन्ड जब टूटता है तो ये दो नया बॉन्ड बनेगा। ओके, तो इलेक्ट्रोफाइल उस साइड जुड़ेगा जिधर हाइड्रोजन का नंबर ज्यादा हो, यानी कि डबल बॉन्ड की दोनों साइड जो कार्बन लगा हुआ है उसमें जिस कार्बन के साथ हाइड्रोजन ज्यादा होगा इलेक्ट्रोफाइल वहां जुड़ेगा और न्यूक्लियोफाइल वहां जुड़ेगा जहां हाइड्रोजन का नंबर कम हो, यानी कि H आपका यहाँ जुड़ेगा और X आपका यहाँ जुड़ेगा। ये बताता है मार्कोनिकॉफ्स। ओके, और इससे बना हुआ प्रोडक्ट को हम लोग मार्कोनिकॉफ्स प्रोडक्ट भी कहते हैं। I hope कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। Thank you.